एक example. Now let's do examples of dependent clause. What is a dependent clause? Independent, हमने सेंटेंस क्या है पढ़ा, हमने CLAUSE क्या है समझा, उपवाक्य, CLAUSE की क्या विशेषताएं होती हैं ये जाना, उसके बाद CLAUSE दो टाइप के होते हैं ये भी जाना, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट दो टाइप के होते हैं। उसमें इंडिपेंडेंट CLAUSE क्या है ये भी जाना, और साथ ही ये भी जाना कि independent clause it can be one clause sentence, it can be two clause sentence and it can be three clause sentence. और साथ में ये भी देखा कि दो इंडिपेंडेंट CLAUSE को हम जोड़ सकते हैं कनेक्टर से, और वो क्या-क्या कनेक्टर्स हैं ये हमने बताया। अब जो दो टाइप की बात हुई थी उसमें हम दूसरे टाइप पे आते हैं, second type of clause, dependent clause. What is a dependent clause? है तो CLAUSE, यानी एक वर्ब जरूर होगा और उसके साथ ही एक सब्जेक्ट भी जरूर होगा, लेकिन डिपेंडेंट होगा। किस पर डिपेंडेंट होगा? इंडिपेंडेंट CLAUSE पर डिपेंडेंट होगा। किस पर डिपेंडेंट होगा? इंडिपेंडेंट CLAUSE पर डिपेंडेंट होगा। वह स्वतंत्र CLAUSE पर निर्भर है। क्यों निर्भर है, कैसे निर्भर है, क्या है निर्भरता, वाक्य कैसे किसी पर निर्भर हो जाएगा, इसको आप समझने की कोशिश करते हैं। What is that? A dependent clause can not function on its own. इसीलिए तो इसको डिपेंडेंट बोलते हैं ना, क्योंकि वो स्वयं काम नहीं कर सकता, स्वयं वो पूरा अर्थ नहीं दे सकता। एक वाक्य का काम क्या है? एक वाक्य का काम है किसी की भावना को व्यक्त करना और भावना व्यक्त करते हुए उसका पूरा अर्थ देना। भावना तो तभी व्यक्त होगी ना जब उसका अर्थ देंगे, जब उसका कुछ अर्थ निकलेगा तभी तो भावना व्यक्त हुई, जो मैं कहना चाह रहा हूं वो पूरा अर्थ निकले। तो सेंटेंस, अब यहां पे डिपेंडेंट CLAUSE है तो CLAUSE, मतलब उसमें सब्जेक्ट भी होगा, उसमें प्रेडिकेट भी होगा, उसमें वर्ब भी होगा, तो है तो CLAUSE, लेकिन मेन CLAUSE जिसे हम इंडिपेंडेंट CLAUSE कह लें उस पर वो निर्भर है। क्या है ये निर्भरता? Number one, independent dependent clause cannot function on its own because number one, it leaves a thought Incomplete. It leaves an idea unfinished. जो भी बोलना चाह रहा है वो कुछ छूट जाता है, कुछ चीज छूटी ही लगती है। हम आएंगे आगे, अभी आप इतना समझ लो कि it is not a complete sentence. I mean the, the meaning is not complete. It may be a complete sentence, क्योंकि एक सेंटेंस के लिए क्या जरूरी है? वर्ब और सब्जेक्ट दोनों तो है इसमें, but it does not leave behind a complete idea. कुछ तो कमी लगती है। ये जो कुछ तो है वो क्या है वो आगे हम समझेंगे, पर इतना जान लो कि it cannot function on its own because there is something, some shortcoming. दूसरा, ये जो डिपेंडेंट CLAUSE है इसको हम सबऑर्डिनेट CLAUSE भी कह सकते हैं। सबऑर्डिनेट मतलब क्या होता है? सबऑर्डिनेट। सबऑर्डिनेट शब्द हमने कहाँ सुना है? नॉर्मली, सामान्यतः I am subordinate to my boss, मैं अपने बॉस के नीचे हूं। He is my subordinate. I am the captain of the class and Ram is my subordinate. मेरे नीचे है मतलब वाइस कैप्टन है। He is my subordinate. तो सबऑर्डिनेट मतलब किसी के नीचे होना, वहीं से ये मीनिंग लिया गया है। डिपेंडेंट CLAUSE मतलब किसी पे निर्भर होना, उसी को दूसरे रूप में बोला गया है सबऑर्डिनेट CLAUSE मतलब किसी के नीचे रहना। किसके नीचे रहेगा? इंडिपेंडेंट CLAUSE, जिसको हम मेन CLAUSE भी बोल सकते हैं, उसके नीचे रहेगा। So it is also called a, a subordinate clause. अब देखिए पॉइंट नंबर वन क्या था? It is incomplete. It looks incomplete. It is not incomplete, it looks incomplete. कुछ तो कमी लगती है, बस ये याद रखिए, कुछ तो कम रहता है। तो दूसरा पॉइंट डिपेंडेंट CLAUSE के लिए है कि it helps independent clause complete its sentence. Independent clause के वाक्य को ये पूरा करने में मदद करता है। A dependent clause cannot form a complete sentence. A dependent clause cannot form a complete sentence. ये हुआ डिपेंडेंट CLAUSE की विशेषता। जो, जो डिपेंडेंट CLAUSE होते हैं उसमें उसको लिंक करने के लिए एक सबऑर्डिनेटर्स होते हैं। जो सबऑर्डिनेटर्स होते हैं वो दोनों को कनेक्ट करते हैं। किनको? डिपेंडेंट CLAUSE को इंडिपेंडेंट CLAUSE से या दूसरे CLAUSE से, उससे कनेक्ट करते हैं। और जब कनेक्ट करते हैं सबऑर्डिनेटर, तब वो उसका मीनिंग कंप्लीट होता है, तब एक कंप्लीट सेंटेंस बनता है।
So in other word, there are something called subordinators. Subordinate clause को दूसरे CLAUSE से जोड़ने के लिए सबऑर्डिनेटर्स होते हैं। और ये सबऑर्डिनेटर का काम क्या है? To connect dependent clause with the main one to give a complete meaning. मुख्य वाक्य से जोड़ने का कार्य करते हैं ताकि एक पूरा मीनिंग निकल जाए, उसे कहते हैं सबऑर्डिनेटर। जितने भी डिपेंडेंट CLAUSE होंगे किसी एक सेंटेंस में, किसी भी एक सेंटेंस में कई CLAUSE हो सकते हैं। हमने तो थ्री CLAUSE सेंटेंस भी पढ़ा अभी, टू CLAUSE सेंटेंस भी पढ़ा, और कई विशेष स्थितियों में तो four clause, five clause sentence भी हैं। कई प्रसिद्ध राइटर्स जो हैं वो छः छः आठ आठ CLAUSE सेंटेंस लिखने के लिए प्रसिद्ध हो गए हैं। एक पूरा पैराग्राफ, कहीं पूर्ण विराम नहीं, और करीब सौ से डेढ़ सौ शब्द उसमें हैं और वाक्य चले जा रहा है, CLAUSE पे CLAUSE, CLAUSE पे CLAUSE, और हर एक का अपना स्वतंत्र अस्तित्व है, लेकिन पूरा एक सेंटेंस तभी बनता है जब शुरू से अंत तक पढ़ें। तो यहाँ पर, और वो किससे जुड़े रहते हैं? सब CLAUSE, सब सबऑर्डिनेटर्स से, सबऑर्डिनेटर्स से। जितने भी डिपेंडेंट CLAUSE हैं उसमें जो फर्स्ट वर्ड होता है in each of the dependent clause, पहला शब्द जो होता है वो रहता है सबऑर्डिनेटर। यानी सबऑर्डिनेटर कौन से शब्द? डिपेंडेंट CLAUSE का पहला शब्द सबऑर्डिनेटर रहता है। याद रखिए, बहुत महत्वपूर्ण चीज है, बहुत सिंपल चीज है। डिपेंडेंट CLAUSE क्या है ये हम पढ़ेंगे, पर अभी थोड़ा सा दिमाग में बैठा लीजिए कि डिपेंडेंट CLAUSE का जो पहला शब्द है वो क्या कहलाएगा? सबऑर्डिनेटर। और सबऑर्डिनेटर का क्या काम है? डिपेंडेंट CLAUSE को मेन CLAUSE से जोड़ना। दूसरे शब्दों में मेन CLAUSE का आखिरी शब्द के बाद डिपेंडेंट CLAUSE का पहला शब्द आता है और वो सबऑर्डिनेटर रहता है। सबऑर्डिनेटर क्या क्या हैं? नॉर्मली ये रहते हैं रिलेटिव प्रोनाउन, कंजंक्शन और नाउन CLAUSE. ये पार्ट्स ऑफ स्पीच और इसके कुछ अन्य भाग हैं जो आपने निश्चित रूप से पढ़ा होगा। यहाँ पर हम उसको विस्तार से नहीं जा रहे हैं, पर इतना समझ लीजिए कि subordinators are linkers that link dependent clause to independent clause, उससे उसको जोड़ देते हैं। They are linker, they are connector, and subordinate clause are first word of dependent clause. Any doubt?
चलो, बहुत देर से आप सोच रहे होंगे कि एक के बाद एक परिभाषा आ रही है, एक के बाद एक अर्थ आ रहे हैं, एक के बाद एक मीनिंग आ रहे हैं, बातें हो रही हैं, लेकिन उदाहरण की कमी लग रही होगी आपको। You must be feeling the absence of some example. So let us have one example here, or rather more than one example. First is, when I was dating Diana, I had an accident. क्या सेंटेंस है? When I was dating Diana, I had an accident. अब ये डेटिंग क्या है? डेटिंग का मतलब क्या होता है? डेट करना मतलब संबंध बनाना। और लड़का लड़की से डेट करता है, लड़की लड़के से डेट करती है, जो आगे जाके सामान्य स्थितियों में वैवाहिक संबंधों में बदल जाती है। डेटिंग करते हुए हम एक दूसरे से अपने संबंध बढ़ाते हैं। डेटिंग करते हुए हम एक दूसरे को बेहतर समझने की कोशिश करते हैं। डेटिंग का मकसद एक दूसरे को समझना होता है और फिर उसके बाद वो सब कुछ ठीक रहा तो बाद में विवाह में परिणत हो जाता है। दोनों का जो संबंध है वो वैवाहिक संबंध में बदल जाते हैं। So dating, when I was dating Diana, I had an accident. देखिए इसमें क्या है, when I was dating Diana, I had an accident. इसमें दो सेंटेंस हैं। I was dating Diana, I had an accident. दोनों स्वयं में अपने पर्याप्त हैं, दोनों अपने तई पर्याप्त हैं। I was dating Diana, I had an accident. When के बारे में अपन बाद में बात करेंगे। अभी आप देख लीजिए कि पूरा सेंटेंस क्या बन रहा है। When I was dating Diana, जब मैं डायना के साथ डेटिंग कर रहा था मेरा एक्सीडेंट हुआ। हिंदी में यदि बोलें, मैं डायना के साथ डेटिंग कर रहा था, एक वाक्य। मेरा एक्सीडेंट हुआ, दूसरा वाक्य। ऐसे ही I know the man who stole the watch, I know the man who stole the watch. मैं उस व्यक्ति को जानता हूं जिसने घड़ी चुराई। वॉच का मतलब नज़र रखना, देखना, और वॉच मतलब घड़ी। स्पेलिंग दोनों की एक ही है, अर्थ अलग-अलग हो सकते हैं, कई हो सकते हैं। वॉच मतलब चौकीदार, वॉचमैन, नज़र रखना, उसी से बना वॉचमैन, चौकीदार से। और वॉच का मतलब होता है देखना, नज़र रखने के अलावा क्या देखना। I watch इस फिल्म, मैंने फिल्म पे नज़र नहीं रखी, मैंने फिल्म देखी। और एक वॉच का मीनिंग होता है घड़ी। तो I know the man who stole the watch. अब स्टोल क्या है?
स्टोल सेकंड फॉर्म है किस वर्ब का? किस वर्ब का सेकंड फॉर्म है? स्टील का, S T E A L. क्या है स्पेलिंग? देखिए S T E A L, और उच्चारण प्रोनाउंसिएशन क्या है? S T E A L, steal. तो steal first form, stole second form और थर्ड फॉर्म है स्टोलन। स्टील, स्टोल, स्टोलन। चुराना, टू स्टील मतलब चुराना, चुराया। और फिर तीसरा फॉर्म है परफेक्ट फॉर्म जिसको बोलते हैं stolen, third form. Steal, stole, stolen. और स्पेलिंग देख लीजिए, वो बहुत जरूरी है। एस टी ई ए एल का अर्थ होता है चुराना, और S T double E L का अर्थ क्या होता है? स्टील का अर्थ वहां होता है लोहा, स्टेनलेस स्टील, लोहा जिसमें, जिसको सफ़ेद इससे एक चमका दिया गया उसके ऊपर केमिकल लगा के। स्टील के बर्तन, स्टील के बर्तन जो होता है वहाँ पर स्टील की स्पेलिंग है S T double E L, और मैं बात कर रहा हूँ एस टी ई ए एल के सेकेंड फॉर्म की जो है स्टोल। तो I know the man who stole the watch. Third, he bought a car, he bought a car which was too expensive. Too मतलब क्या है? बहुत ज़्यादा। T double O two, T W O two माने दो और टी ओ माने टू, वो टू नहीं है। I went to market, मैं बाजार गया, टू। मैं बात कर रहा हूं टू की, टी डबल ओ टू मतलब बहुत ज़्यादा। You are to smart, तुम बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो। इट इज़ टू कॉस्टली, ये बहुत महंगा है, बहुत ज़्यादा महंगा है। So he bought a car which was too expensive, उसने एक कार खरीदी जो बहुत महंगी थी, बहुत खर्चीली थी, बहुत महंगी थी, expensive. I know that he cannot do it. क्या है अगला sentence? I know that he can not do it, मैं जानता हूं कि वह यह नहीं कर सकता। I know that he can not do it, मैं जानता हूं कि वह यह नहीं कर सकता। Right? Next sentence that we have is he does not know where he was born. अब देखिए, हम डिपेंडेंट CLAUSE की बात कर रहे हैं और डिपेंडेंट CLAUSE को समझने के लिए ये उदाहरण है। He does not know where he was born. इसमें कौन सा डिपेंडेंट है, कौन सा मेन है, और इसमें सबॉर्डिनेटर कौन सा है या कनेक्टर कौन सा है। इसमें डिपेंडेंट CLAUSE का पहला वर्ड सबॉर्डिनेटर होना चाहिए। So we will study all that. Now next is, if you don't eat, I won't go. If you don't eat, I would not go. Right? And last sentence, he is very talented player, though he is out of form. He is very talented player, though he is out of form. अब ये आपके सामने सब उदाहरण हैं जिसमें एक डिपेंडेंट है, एक इंडिपेंडेंट है और बीच में कनेक्टर है। वैसे तो उसमें काफ़ी कुछ आप समझ गए होंगे कि डिपेंडेंट कौन सा है और इंडिपेंडेंट कौन सा है या मेन कौन सा है और सबॉर्डिनेट कौन सा है, कनेक्टर कौन सा है। लेकिन फिर भी हम और इसको थोड़ा समझने की कोशिश करें ताकि गलती हमारी न्यूनतम हो जाए। तो यदि हम बात करें तो क्लॉजेस की यदि बात करते हैं तो CLAUSE जो होते हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। Any sentence that you write which has a subject and an action, वो तो CLAUSE कहलाता है। फिर से थोड़ा सा देख लें। और फ्रेज क्या है, आगे आप फ्रेज भी पढ़ेंगे। CLAUSE में जैसा हमने बार बार कहा, एक सब्जेक्ट रहेगा, एक वर्ब रहेगा। और फ्रेज क्या है? फ्रेज वो है जिसका खुद का कंप्लीट सेंस नहीं निकलता, जिसका खुद का कंप्लीट सेंस नहीं निकलता। A phrase is a group of words again like a clause which makes sense. उसमें कुछ अर्थ निकल जाता है लेकिन पूरा नहीं निकलता, but not the complete sense. तो फ्रेज के बारे में तो हम बाद में और विस्तार से पढ़ेंगे। इसका जिक्र यहाँ इसलिए कर दिया क्योंकि कहीं आप अचानक फ्रेज कहीं पढ़ो और उसकी भी मीनिंग परिभाषा यही दिखे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ऐसा नहीं है, फ्रेज कुछ थोड़ी अलग चीज़ है, ये कंप्लीट सेंस नहीं बनाता, जबकि एक CLAUSE जो है वो अपने में स्वयं में कंप्लीट सेंस बनाता। For example, a clear blue sky, a clear blue sky, एक खुला नीला आकाश, क्या अर्थ निकल रहा?
A clear blue sky welcome me in Leh. A clear clear blue sky welcome me in Leh. अब देखिए दोनों में क्या अंतर है। ए क्लियर ब्लू स्काई करके मैं रुक गया और दूसरे में मैंने आगे कुछ और बोला है। A clear blue sky welcome me in Leh is a clause because the subject जो है ए क्लियर ब्लू स्काई और वर्ब क्या है वेलकम्ड। इसमें सब्जेक्ट भी है और वर्ब भी है। A clear blue sky subject है। दूसरे शब्दों में फ्रेज में सेंस तो पूरा रहेगा, पर शायद दोनों जरूरी नहीं है कि दोनों हो, उसमें सब्जेक्ट हो और वर्ब हो। फ्रेज में यहाँ पर आपने देखा सब्जेक्ट जैसी चीज तो दिखी, ए क्लियर ब्लू स्काई, पर वर्ब नदारद है। That is a phrase. कुछ तो मीनिंग निकलता है। क्या मीनिंग निकला है? क्लियर ब्लू स्काई मतलब खुला नीला आकाश। लेकिन ऐसा लग रहा है कि बोलना क्या चाह रहे हो। मैं यदि आपको बोलूं खुला नीला आकाश और रुक गया, आप मेरे को वाक्य कंप्लीट करने की प्रतीक्षा करते हुए नजर आओगे। Others would notice that you are waiting for me to complete my sentence after I said खुला नीला आकाश, after I say clear blue sky, you will be noticed waiting for me to complete some sentence. Only thing I have said is clear open sky, but क्या, क्या बोलना चाह रहे हो खुला आकाश बोल के? सो, ऐसा फ्रेज है जिसमें वर्ब नहीं है, और CLAUSE में वर्ब और फ्रेज दोनों होता है। दो तरह के CLAUSE मैंने बताए, इंडिपेंडेंट CLAUSE, डिपेंडेंट CLAUSE. और इंडिपेंडेंट CLAUSE को मेन CLAUSE भी कहते हैं या प्रिंसिपल CLAUSE भी कहते हैं। प्रिंसिपल की स्पेलिंग फिर यहाँ देखिए, जैसे मैंने स्टील की स्पेलिंग आपको बताई, S T E A L, steal माने चोरी करना, और S T double E L steel माने लोहा, खास लोहा। वैसे ही प्रिंसिपल और प्रिंसिपल में अंतर देख लीजिए। यहां जो प्रिंसिपल लिखा है यानी मुख्य या प्राचार्य, और सिद्धांत P R I N C I P L E वो सिद्धांत है। P R I N C I P L E उच्चारण वही है थोड़ा सा, प्रिंसिपल, और ये है प्रिंसिपल, प्रिंसिपाल नहीं बोलते, प्रिंसिपल, और वो है प्रिंसिपल। स्पेलिंग बहुत एक दूसरे से मिलती है। ऐसी एक बहुत कॉमन मिस्टेक हम करते हैं, आ, नीचे हम पैर में क्या पहनते हैं? चप्पल। चप्पल को अंग्रेजी में क्या कहते हैं?
चप्पल को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? स्लीपर। क्या कहते हैं? हिंदी में लिखें तो स्लीपर। स्लीपर नहीं कहते my dear friends, चप्पल को अंग्रेजी में स्लीपर नहीं कहते, चप्पल को अंग्रेजी में स्लीपर कहते हैं। ल में छोटे ही की मात्रा होती है, स्लीपर। अब ये स्लीपर और स्लीपर में क्या अंतर है? स्लीपर ना ना ना, स्लीपर यस। स्लीपर का मतलब क्या? कहाँ से बना है शब्द? टू स्लिप से बना। To slip, S L I P, slip यानी फिसलना। तो स्लीपर वो चीज़ है जिसमें पैर को फिसल के डाल देते हैं अंदर, वो स्लीपर है। और स्लीपर क्या है? जिस पे हम सोते हैं वो स्लीपर है। जिस पे हम सोते हैं वो स्लीपर है, और जिसको पैर में पहनते हैं वो स्लीपर है। और स्लीपर की स्पेलिंग है S L double E P, sleep से बना स्लीपर, सोने से बना स्लीपर, नींद सोने से बना स्लीपर। और स्लीपर फिसलने से बना, क्रिया फिसलना। हम लोग कैसा हास्यास्पद बोल देते हैं कि मैं स्लीपर पहना हुआ हूँ, ऐसा कभी नहीं होता, बहुत गलत है। तो यहाँ इसको करेक्ट करें। तो we come back to our point again कि इंडिपेंडेंट CLAUSE जो है उसको मेन CLAUSE भी कहते हैं और उसको प्रिंसिपल CLAUSE भी कहते हैं। और मेन CLAUSE जो है उसमें सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों रहता है और एक कंप्लीट सेंटेंस बनाता है। चलिए फिर इसके उदाहरण देख लें। और I like ice cream complete है, ये स्वयं में एक मेन CLAUSE है। I like ice cream and I like chocolate, I like chocolate complete है, I like ice cream ये भी कंप्लीट है। अब ये दोनों कंप्लीट हैं लेकिन बीच में एक कनेक्टर से जुड़े हुए हैं, वो क्या है? एंड। एंड क्या कहलाएगा? कनेक्टर। एंड क्या कहलाएगा? सबऑर्डिनेटर। ये हो गया जहां पे दो CLAUSE जो अपने तई पूरा मीनिंग रखते हैं और जो दोनों ही मेन CLAUSE के जैसे हैं उसको हम कहते हैं कंपाउंड CLAUSE. तो अब देखिए हम इंडिपेंडेंट CLAUSE पढ़े, इंडिपेंडेंट CLAUSE के बाद डिपेंडेंट CLAUSE समझे। अब यहाँ पर थोड़ा हम और गहराई में जा रहे हैं CLAUSE के और बहुत से प्रकार, इन्हीं इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट के अंतर्गत ही आने वाले विभिन्न प्रकारों की चर्चा हो रही है। तो ये देखिए क्या लिखा है, I like ice cream and I like chocolate. दोनों इंडिपेंडेंट काम कर रहे हैं, दोनों मेन CLAUSE हैं। I like ice cream and I like chocolate. जहां पे दो मेन CLAUSE एक दूसरे से जुड़ें उसको कहते हैं conjunction. C O N J U N C T I O N, क्या कहते हैं उसे? कहते हैं कंजंक्शन। तो conjunctions are those words which connect two main clauses like and. New way to learn. Now there are different ways to learn these with different kind of examples. We will, we have been doing certain types of it. For example, just now we learned independent clause, dependent clause. Then we also learned different types of main clauses here. So let's move further and try to understand further on these clauses. जिसे मैंने डिपेंडेंट CLAUSE कहा, उसको मैंने सबॉर्डिनेट CLAUSE भी कहा। यस, और डिपेंडेंट का अर्थ क्या होता है? निर्भर होना। और सबॉर्डिनेट का अर्थ क्या होता है? किसी के नीचे रहना। दूसरे शब्दों में निर्भर होना। It means dependent clause is also known as subordinate clause. उसका भी एक सब्जेक्ट होता है, उसका भी एक वर्ब है, और, uh, it does, it depends on the main clause for making sense. मैंने जब कंपाउंड CLAUSE की बात की थी तो आपको बताया था कि कंपाउंड CLAUSE वो होता है जो दो मेन CLAUSE को जोड़ के बनता है। कौन से CLAUSE को? दो मेन CLAUSE को जोड़कर कंजंक्शन के माध्यम से एक कर दिया जाता है, वो कंपाउंड CLAUSE. उसमें दोनों CLAUSE मेन रहते हैं। और मेन CLAUSE मतलब क्या है? जहां पर यदि हम दोनों मेन CLAUSE को अलग-अलग तोड़ दें तो दोनों का अपना पूरा पर्याप्त मीनिंग है। लेकिन यहाँ पर सबॉर्डिनेट CLAUSE ऐसा है जो अपने तई पूरा मीनिंग नहीं दे पाता, जो अपने तई पूरा मीनिंग नहीं दे पाता। It has a verb, it has a subject, but it is dependent on main clause for its sense and it does not make complete sense on its own. फिर से वही बात दोहराई गई है। ये बार-बार इसलिए कहा जा रहा है कि आप समझने की कोशिश करें कि डिपेंडेंट सबॉर्डिनेट क्या है। For example, I will go to the market if you come with me. I will go to the market if you come with me. ये एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, ये एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। I will go to the market if you come with me the complex sentence. इसका मेन CLAUSE क्या है? I will go to the market. I will go to the market main हुआ।
और सबॉर्डिनेट CLAUSE क्या हुआ? If you come with me. यदि मैं केवल आपको बोल दूं if you come with me, तो आप बोलेंगे हाँ, तो बोलिए क्या बोलना है आगे। If you come with me में क्या आप मेरे को आ, कुछ इनाम देंगे? If you come with me तो क्या पिटाई करेंगे? इफ क्या है? तो कंप्लीट सेंटेंस नहीं हो रहा। लेकिन इसमें एक वर्ब भी है, इसमें एक सब्जेक्ट भी है, you subject है, वर्ब कम है, पर ये कंप्लीट नहीं है, कहीं कुछ कमी लग रही है। ऐसा complex sentence I will go to the market if you come with me is a complex sentence. It has a main clause, I will go to the market, मैं बाजार जाऊंगा, ये स्वयं में पर्याप्त है। इसमें कुछ आगे पीछे ना भी बोलूं तो भी एक भावना क्लियर हो गई कि मैं बाजार जाऊंगा। अब उसके साथ जो जुड़ा हुआ वाक्य है वो कंप्लीट नहीं है, जुड़ा हुआ जो उपवाक्य है वो कंप्लीट नहीं। If you come with me, the main clause I will go to the market, उसके साथ if you come with me जुड़ने से if you come with me अपने में पूर्ण सेंस देता है। और पूर्ण सेंस देते हुए तब जाके पता लगता है या तब जाके महसूस होता है कि if you come with me भी एक महत्वपूर्ण उपवाक्य है उस सेंटेंस का। जो सबॉर्डिनेट CLAUSE है if you come with me, ये स्वयं में तो कंप्लीट मीनिंग देगा नहीं, दे नहीं रहा है और उस पर निर्भर है। Based on the function they perform in the sentence, function के आधार पे हम क्लॉजेस को भी अलग-अलग खंडों में बांटते हैं। फंक्शन के आधार पे कैसा फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं उसके आधार पे भी हम CLAUSE को अलग-अलग आधार पे कैटेगराइज कर सकते हैं, उसका वर्गीकरण कर सकते हैं। तो फंक्शन के आधार पे क्या-क्या वर्ग हैं इसके, अब हम चलें थोड़ा उसकी ओर।